आज का नाश्ता सुपर टेस्टी और सुपर क्रिस्पी रहने वाला है। अगर आपने इस तरीके से Veg Cutlet बना लिए ना तो आप इस नाश्ते को रोज़ खाना पसंद करेंगे। I hope आप सबको ये नाश्ता ज़रूर पसंद आने वाला है। तो जल्दी से इस recipe को देख लेते हैं। यहाँ हमने पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, जिन्हें हमने रफली मैश कर लिया है। दो बारीक कटी प्याज इसमें हम ऐड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक और लहसुन को बारीक कर कर भी इसमें डाल सकते हैं। हरा धनिया भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ बेसिक से मसाले। ज़्यादा मसालों का हम यहाँ पर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पनीर मसाले को ऐड किया है। आप चाहें तो यहाँ पर कोई भी चाट मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे तो आलू के साथ में पनीर मसाला बहुत ही पसंद है। साथ ही इसमें जाएगा एक चुटकी हींग। 12 से 15 टुकड़े हम इसमें पनीर के भी ऐड कर देंगे। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपने अभी तक भी हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये नाश्ता घर में छोटे बच्चे हों या फिर बड़े, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। आप देखेंगे ये नाश्ता इतना ज़्यादा कुरकुरा बनेगा कि बाज़ार के cutlet भी इसके आगे फीके लगेंगे। एक नींबू का रस भी आप यहाँ पर निचोड़ लीजिए, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब हमें एक ब्रेड का स्लाइस ले लेना है, उसको पानी में डिप करेंगे और फिर उसको अच्छे से निचोड़ देंगे। अब जो हमने फिलिंग बनाकर रखी है ना, वो इसके बीचों बीच हमें रख देनी है और ब्रेड को फोल्ड करते हुए हमें ब्रेड के अंदर इस फिलिंग को फिल कर देना है। बिल्कुल हल्के हाथों से दबाते हुए हमें इसे सिलेंडर वाली शेप में ले आना है। इजी एंड quickrecipe है, आप इसे बहुत ही आसानी से बना पाएंगे। बस इसी तरीके से हमें सारी breadkanasta बनाकर तैयार कर लेना है। अब बारी आती है इस नाश्ते को और ज़्यादा स्पेशल बनाने की, तो वो ये है कि हमें तीन से चार ब्रेड लेनी है और उसके एजिस का इस तरीके से पाउडर बना लेना है और तैयार किए हुए cutlet को इसमें अच्छे से घुमा देना है। ऐसा करने से हमारे जो cutlet बनेंगे वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। एजिस की कोटिंग करने से इसमें बहुत अच्छी क्रिस्पीनेस आ जाएगी। तो देखिए हमने इसी तरीके से सारे cutlet को बनाकर तैयार कर लिया है। अब बारी आती है इन्हें फ्राई करने की। देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और तभी हम इसमें cutlet को डालेंगे। ऐसा करने से तेल का जो टेम्परेचर होगा वो एकदम लो चला जाएगा और हमारे cutlet अच्छे से अंदर तक सिक पाएंगे।
अब इन्हें अल्टा पल्टी करते जाएँगे जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर में ना आ जाए। आप इस नाश्ते को breakfast में, इवनिंग टाइम में या फिर बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये देखिए इन cutlet का कितना अच्छा कलर आया है। आई होप आपको इन्हें देखकर ही खाने का मन कर रहा होगा। जितने ज़्यादा ये देखने में लाजवाब लग रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी बने हैं। देखिए, मैं आपको इनकी आवाज़ भी सुनाती हूँ। ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। हरी चटनी, लाल चटनी से इसे सर्व कीजिए। सभी को ये इतने ज़्यादा पसंद आएँगे कि रोज़ आपसे इन्हीं की डिमांड करेंगे। तो फिर मिलते हैं किसी और नई recipe के साथ। Thank you for watching.